केंद्री मंत्री रविशंकर ने अपना वोट डाल दिया है और इसी दुरान उन्होंने कहा कि एक मजबूत इमानदार और सहासी प्रधान मंत्री चुनने का ये मौका है और आपका एक वोट देश और दुनिया की दिशार निर्धारित करेगा और इसलिए भारी मतोस से फिर एक बार से मोधी सरकार बनाएं और इसका इतना बड़ा प्रमान दिखाई पड़ा है कि आतंकवाद के मामले पर पाकिस्तान पहली बार अलग थलग हो गया है भारत ने मोधी जी के अगवाई में ये संदेश दिया है कोई आतंकवाद करेगा तो उसके खिलाफ प्रभावी कारवाई होगी और इसके लिए सरहत पार करना हो तो वो भी कार्टिया जाएगा